बहुत शुक्रिया आपका समय दिन क्लिए स्वागत ही टीरों स्वादेशपर गरॉंग बहुत सारे ऐसे निवेशक होती हैं जो आई-प्यू का इंतजार करते हैं लेकिन आई-प्यू पैसे लगाते नहीं है वो नो सेकेंडरी मार्केट का वेट करते हैं कि एचा एक बार लि अभिशेक आपका और आप सभी को शुक्रप्रबाद हमारे तरफ से तो यह बादार में सिर्फ आई-प्यू को ले करके नहीं अभिशेक किसी भी शेत्र में अच्छी कंपनी में निवेश के अगर आप बात करते हैं और अगर आप यही सोचते जाते हैं कि मौका छूट गय तो आप निवेश के तरफ कदम कभी नहीं बढ़ा पाएंगे तो कदम बढ़ाईए निवेश कीजिए अच्छी कंपनी में कीजिए तो अच्छी कंपनी आपको मुनाफ़ा कमा के देगी ना कि आपके रुपे ले करके जाएगी तो यह जो बात है ना फियर ओफ मिसिंग आ अपने कंपनी में हिस्सा लेने के लिए भागीदारी लेने के लिए और लंबी अवदी में निवेश बना करें अब आगर आपके समझ में आता है और अगर आप निवेश करते हैं तो आपको इसका लाब मिलता है और अच्छे आइपियो अच्छे कारोबार को ले करके अच अगर बाजार को या निवेशकों को कुछ दे के जाते हैं आप टेबल पर तो दोनों हातों से मेरे घ्याल से निवेशक इसको समेटेंगे और अगर आप महंगा IPO लेके आएंगे उधारन के तौर पर अभी कुछ समय पहले मामा अर्थ होनोसा का IPO आया था महंगा था नीचे का सर्केट लगा 10% का और फिर उपर के तरफ तो ये मा ये जो साम दाम दंड भेत की बात है ना अभिशेक ये मूल्यांगन पर निरभर करता है अच्छा है मूल्यांगन होगा उतना ही गणा सब्सक्रिप्शन आएगा और उसी मात्रा में आपको शेर मिलेगे तो अब देखे आप बन बनाईए कि आपको निवेश का परशर्त है कि आपका लंबी अवधी का नदर या हो इस कंपनी के उपर as a disclosure IPO नोट दोरा हमने निवेशकों को लंबी अवधी के लिए निवेश की राय दी थी और मेरे ख्याल से जिस प्रकार से लिस्ट हुआ है उच्छा अपने आ बात है वेलिशन इस दकी भाव भगवान चे पुराने कहवत है और जो इसको फॉलो करते हैं बाजार में पैसे बनाते हैं और यह थी आई-प्यो मार्केट पर भी लागू होती है अगर वेलिशन ठीक है कंपनी ने वाजब कीमत लगाई है आपके लिए टेबल पर कुछ छ कीमत बाते हैं